वृंदा व्लॉग्स में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ मिक्स दाल, जिसमें कि मैंने अरहर, चना और जो है लाल मसूर की दाल को बस गर्म पानी में दो तीन सीटी लगाऊँगी कुकर में। और इसके बाद मैं इसका तड़का जो है वो मेन होता है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। मैं तो तड़के वाली दाल इस तरह से बनाती हूँ। आप लोग कैसे बनाते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो दाल जो है दो तीन सीटी हो गया है, लग गया है कुकर में। और अभी मैंने पैन गरम करके उसमें घी डाला है और घी जैसे गर्म हो जाता है तो मैं साथ साथ डाल रही हूँ जीरा, तेज़पत्ता और हींग। इसके बाद मैंने प्याज जो कट करके रखा हुआ है वो मैंने मीडियम साइज़ का प्याज जो है वो कट की हूँ, उसको मैं डाल के थोड़ी देर के लिए हल्की आंच करके चलाऊँगी। फिर लहसुन डाली हूँ मैं इसमें। प्याज हल्का सा सुनहरा होने के बाद इसमें मैं टमाटर मिक्स करूँगी। टमाटर हल्का सा पकने के बाद मैं इसमें फिर जो है वो दाल जो है अच्छी तरह से गल गया है। टमाटर अगर अच्छे से पक जाता है तो मैं इसमें दाल मिक्स करूँगी। इसमें हल्दी जाएगा, स्वाद अनुसार नमक, उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च जिससे कि कलर बहुत ही प्यारा आता है।
थोड़ी देर धीमी आँच पकाने के बाद इसके बाद मैं धनिया का जो पत्ता है वो मैंने कट करके रखा है, वो मैं डाली हूँ, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है और दाल बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। आप इसे चपाती के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है और हेल्दी भी है, चूँकि तीन दाल जो है वो मिक्स करके मैं बनाई हूँ। और आप किस तरह से बनाते हैं कमेंट कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.